के साथ हैं। कारण जो भी रहे हो, लेकिन मुस्लिम वोट इस बार भाजपा के साथ है, भाजपा की तरफ ज़्यादा गया है। तो इस बार जो पड़ला है वो जाहिर बात है कमल का फूल जो भारी है।
हम्म।
बीजेपी इस बार 90 परसेंट आप समझ लीजिए बीजेपी निकल।
हम्म।
तो ये सही मायनों में बदज़बानी और व्यवहार का चुनाव था।
हम्म। हम्म।
क्योंकि दूसरी तरफ देखने को मिला जो भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं आकाश सक्सेना, उनके पास भी एक जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लीडर थे, जो कभी उनके करीब हुआ करते थे आज़म खान के, वो उन्हीं के व्यवहार के चलते उनसे अट्रैक्ट हुए, उनके पास पहुँचे और पहुँचने के बाद वो तादाद जो है मुस्लिमों की बढ़ती चली गई।
हम्म।
हालांकि इससे पहले जो भी चुनाव होते थे वो ज़्यादातर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच हुआ करते थे, लेकिन इस बार देखने को ये मिला कि जो आकाश सक्सेना है भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने कहीं ना कहीं मुस्लिमों को अट्रैक्ट किया और उनसे वादे किए और वादे करने के बाद लोग जो है उनकी तरफ को जुड़े और खुले तौर पर जुड़े।
नमस्कार, मैं हूं आमिर खान और आप देख रहे हैं UP Tak. हमारे साथ हैं रामपुर के वरिष्ठ पत्रकार, उनसे जानेंगे कौन जीत रहा है रामपुर, क्या है उनका ओपिनियन। हमारे साथ हम उनका परिचय दे दें। सबसे पहले हमारे साथ दैनिक जागरण के मुस्लिमीन जी हैं, ब्यूरो चीफ हैं। हमारे साथ हैं हिंदुस्तान के ब्यूरो चीफ विपिन शर्मा जी। हमारे साथ हैं न्यूज़ एटीन के हमारे साथ पत्रकार साथी हैं हमारे विशाल सक्सेना जी। एनडीटीवी के पत्रकार हैं तमकीन फयाज साहब, शारिक कमाल साहब हैं, फ्रीलांस करते हैं और बीबीसी से कवर करते हैं मुजस्सिम साहब। तो सबसे पहले हम जानेंगे रामपुर के पत्रकारों से क्या है ओपिनियन, क्या सोचते हैं, कौन जीत रहा है रामपुर। जी मुस्लिमीन जी, क्या कहेंगे?
आमिर साहब, इस बार मुकाबला बहुत दिलचस्प रहा है। पहली बार ऐसा विधानसभा चुनाव हुआ है जब रामपुर में आजम खां ना तो चुनाव लड़ रहे हैं और ना ही वोट डाल पाए हैं।
जी।
उनकी विधायकी भी जाती रही और वोट डालने का अधिकार भी छीन लिया गया।
जी।
आसिम राजा और भारतीय जनता पार्टी के आकाश सक्सेना हनी दोनों ही मुकाबले में रहे हैं। बाकी दस उम्मीदवार मैदान में हैं, लेकिन मुकाबला इन दोनों के बीच ही है। समाजवादी पार्टी पहले काफ़ी मजबूत स्थिति में रही, लेकिन अब की बार समीकरण बदले हुए हैं।
जी।
पहले के मुकाबले अब की बीजेपी का माहौल अच्छा रहा है। बीजेपी के साथ मुसलमान वोट भी रहे और जैसा समाजवादी के लोगों का आरोप है कि समाजवादी के लोगों के वोट कम डालने दिए गए, ऐसा लग रहा है कि बीजेपी मजबूत स्थिति में है और बीजेपी का पलड़ा भारी है। हालांकि नतीजे दो दिन बाद सामने आएंगे तो स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कौन जीत रहा है, लेकिन फ़िलहाल बीजेपी के हालात अच्छे लग रहे हैं।
नहीं, इस तरह के आरोप भी लगे समाजवादी पार्टी की तरफ से कि मुसलमानों के वोट डालने नहीं दिए गए, पर्चियां फाड़ी गई। आप लोगों ने क्या देखा फील्ड में, क्या आकलन किया?
इस तरह की कई शिकायतें हमारे सामने भी आई, लेकिन अधिकारी बार बार यही कहते रहे कि ये आरोप गलत है। उन लोगों ने जांच भी कराई, अब जांच शायद अब भी चल रही है। जांच में क्या बात सामने आती है ये अधिकारी स्पष्ट रूप से बता पाएंगे।
अच्छा, तो आपके हिसाब से पल्ला किसका भारी है?
फिलहाल बीजेपी का स्थिति मजबूत लग रही है।
मजबूत दिख रही है।
विपिन शर्मा जी, आपने क्या आकलन है, क्या ओपिनियन है, कौन जीत रहा है रामपुर?
देखिए, जो कल हम लोगों ने ग्राउंड रिपोर्ट किया तो उस रिपोर्ट को अगर हम देखें तो शहर को और पूरी शहर विधानसभा को हम दो पार्ट में अगर डिवाइड कर दें, शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र, तो ग्रामीण क्षेत्र में बहुत मजबूती से कमल खिलता दिखाई दे रहा है, बीजेपी को लाभ होता दिखाई दे रहा है।
जी। जी।
शहरी क्षेत्र में भी कमोबेश हर बूथ की स्थिति यही थी कि जहां हमेशा साइकिल तेज़ रफ्तार भरती थी तो वहाँ भी कमल खिलता दिखा। उसकी तमाम वजह हैं, वजह आप भी जानते हैं, सब जानते हैं कि हाँ जो ये चुनाव होते हैं तो कहीं ना कहीं सत्ता का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा रहता है। वो कल दिखाई भी दिया, धरातल पर दिखाई दिया। और इसको लेकर समाजवादी पार्टी ने, आजम खान साहब ने, उनकी पत्नी पूर्व सांसद तजीन फातिमा जी ने, अब्दुल्ला आजम ने, सबने आरोप भी लगाए और तमाम वीडियो कल से सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रही हैं, मारपीट की वीडियो, तोड़फोड़ की वीडियो। अब उन वीडियो की सत्यता कितनी है ये तो जांच का विषय है। एडीजी खुद इस बात की तस्दीक करके गए हैं कि बड़ा पीसफुल चुनाव रहा है। रात डीजीपी का बयान भी था कि बड़ा पीसफुल चुनाव रहा है। अब कितना पीसफुल रहा है तो ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, पूरे रामपुर ने देखा है। लेकिन ओवरऑल जो है पहली बार आज़ादी के बाद पहली बार रामपुर में विधानसभा सीट पर कमल खिलता दिखाई दे रहा है।
कमल खिलता दिखाई दे रहा है। तो हमारे साथ विशाल सक्सेना जी हैं। विशाल भाई, क्या देखा आपने चुनाव के अंदर, किस ओपिनियन क्या है आपका?
देखिए, अभी साढ़े चार साल इस सरकार के हैं, चुनाव उपचुनाव हो रहा है, रामपुर की जनता भी उपचुनाव से ऊब चुकी है। और जिस हिसाब से मुस्लिम वोटर जो इस बार भाजपा की तरफ दिखा, आकाश का सक्सेना जो भाजपा प्रत्याशी, उनका दावा यही था कि उद्योग जिस तरह से यहाँ से बर्बाद किया गया, उद्योग लगाएंगे।
जी।
उन्होंने उद्योगों पे और विकास को लेकर के कहा कि रामपुर में रोजगार दिया जाएगा। आजम खान हर मन से भावुक हुए, आसिम राजा का जिक्र कम और आजम खान ने अपना जिक्र ज़्यादा किया कि साहब मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, आपने लोक लोकसभा के उपचुनाव में मेरे साथ बेवफाई कर दी, गद्दारी कर दी, इस उपचुनाव में मत कर देना। और जिस तरह से आजम खान के जो करीबी थे, जो कभी आजम खान का दाहिना हाथ कहलाते थे, आजम खान के घर में रहते थे, जिन्होंने अखिलेश यादव तक को बोल दिया था, वो आज सब भाजपा के साथ हैं। कारण जो भी रहे हो, लेकिन मुस्लिम वोट इस बार भाजपा के साथ है, भाजपा की तरफ ज़्यादा गया है। तो इस बार जो पड़ला है वो जाहिर बात है कमल का फूल जो भारी है, बीजेपी इस बार 90% आप समझ लीजिए बीजेपी निकल रही है।
90%। अच्छा, कल आप लोगों ने फील्ड में क्या देखा, जिस तरह के समाजवादी पार्टी की तरफ से आरोप लगा, अब्दुल्ला आजम की तरफ से आरोप लगा कि मुस्लिम लोगों के वोट डालने नहीं दिए गए, पर्ची नहीं डालने दी, इसमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, चुनाव मतदान से एक दिन पहले समाजवादी पार्टी के खुद प्रत्याशी हों चाहे उनके समर्थक हो, वो एसपी आवास पर धरना दिया। एसपी आवास से धरने से पहले कुछ समय पहले वो आज एसपी से मिले भी थे, उन्होंने ऑफिस जाके मुलाकात की थी। उसके बाद वो आवास पे जाकर के धरना दिया, काफ़ी देर धरना चलता रहा। प्रशासन ने उनको समझाने की कोशिश की, लेकिन जब हद हो गई तो प्रशासन को बल प्रयोग करना पड़ा। उधर से आजम खान के विरोध में भी महिलाएं आ गई कि साहब इन्होंने इस तरह से बयान दिया था, महिलाओं का, सारी महिलाओं का अपमान है। तो जिस तरह से पूरे समीकरण लाए, आरोप प्रत्यारोप तो हर पार्टी लगाती है, प्रशासन पे लगता है। प्रशासन जो है क्या कहते हैं अपने पूरे कहता है कि नहीं साहब हमारे साथ कुछ नहीं है, हम बिल्कुल निष्पक्ष चुनाव करा रहे हैं। अब ये सब जांच का विषय है, जांच होगी कि किस तरह की सत्यता समाहियों के आरोप में है या प्रशासन जो कह रहा है निष्पक्ष चुनाव हुआ वो है, ये तो जांच का विषय है। लेकिन जो रिजल्ट है, जो ओपिनियन पोल है, वो यही है कि भाजपा का कैंडिडेट 90% जीत रहा है।
जीत रहा है। हमारे साथ तमकीन साहब मौजूद हैं। तमकीन साहब, क्या कहेंगे कि जो आपने क्या देखा फील्ड में और क्या लग रहा है, कौन जीत रहा है, कौन हार रहा है?
देखिए, ये चुनाव <clears throat> जैसे मुस्लिमीन भाई साहब ने कहा बिल्कुल अलग था। आज़म खान साहब खुद न कैंडिडेट थे, ये उनकी अपनी एक ऐसी सीट है, पारिवारिक कह सकते हैं। दस बार खुद एमएलए रहे हैं, एक बार उनकी वाइफ रही हैं और दो बार उन्होंने लूज़ किया, तो कुल मिला के तेरह चुनाव लोगों को हो गए उनको वोट देते देते, और लोगों की आदत पड़ गई। जो उनके समर्थक हैं वो जब वोट देने जाते हैं तो उनको कुछ और दिखता नहीं है। उनका वोटर उनका ही है, आज भी उनका है। इस बार उन्होंने कैंडिडेट जो उतारा था वो अपने परिवार से बाहर से उतारा था, थोड़े उसकी वजह से समीकरण बदले। दूसरे ये कि जो फैक्टर ये हुए कि जिस तरीके से आपने देखा कि आज़म खां के जो बहुत करीबी लोग थे, जिनके हाथ में चुनाव अभियान रहता था और वोटरों को लाना, घर से उठाना, वोटर लिस्टों में कौन सा मोहल्ला हमारा है, कौन वहाँ पे आदमी, वो बड़ी तादाद में एक के बाद एक टूट के और बिल्कुल चुनाव से थोड़ा ही पहले मूव कर गए।
जी।
और उनके जाने से <clears throat> मैं ये तो नहीं कह सकता कितना वोट गया, लेकिन ये ज़रूर है कि उनका वोटर टर्नआउट कम हुआ। और भी एक वजह ये रही कि बहुत सारे लोगों के मन में ये भी बात थी कि बार बार चुनाव, बार बार उपचुनाव, कहाँ तक वोट दें, तो उससे भी लोगों में उदासीनता थी। अब जहाँ तक आप ये पूछ रहे हैं कि आपने क्या देखा, क्योंकि बहुत गंभीर आरोप लगे हैं और जो वोटिंग टर्नआउट है वो भी संकेत कर रहा है कि कुछ जो चीज़ हुई है वो <clears throat> एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हुई है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि <clears throat> बहुत सारे फैक्टर थे और जो बात ये कही जा रही है कि पुलिस ने सख्ती करी, पुलिस ने मतदान नहीं करने दिया, इस तरीके के जो आरोप हैं उन पे जवाब देना हमारे लिए बहुत मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि कभी-कभी बहुत गंभीर बात लोग मजाक में उड़ा देते हैं, उसको समझने की कोशिश नहीं करते कि आखिर क्या है। अब जैसे मैं आपको बताऊं, आज़म खान साहब ने एक बयान दिया था आ, उनसे कुछ सवाल किए थे लोगों ने, तो उन्होंने कहा था हम तो अंधे हैं, हमें दिख ही नहीं रहा है। फिर उनसे पूछा तब भी बोले भाई हम तो अंधे हैं, हमें दिख ही नहीं रहा है कुछ। तब लोगों ने समझा था ये कुछ मजाक की बात है, लेकिन हकीकत ये था बहुत गंभीर बात थी और इसका एहसास हमें हुआ कि वाकई वो कुछ कह रहे थे। उनका ये कहने के पीछे कि हम तो अंधे हैं, हमें कुछ नहीं दिख रहा, बहुत कुछ देख रहे थे वो। आज यही स्थिति हमारी है, हमसे आप क्यों पूछ रहे हैं क्या देखा? जिस तरीके से आज़म साहब ने कहा था, अब लग रहा है कि उन्होंने सही कहा था।
सही कहा था।
तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि वोटिंग टर्नआउट कम होने के हैं। और ये बात ज़रूर है कि जिस तरीके से वोटिंग टर्नआउट, जैसे विपिन जी ने बताया कि शहर विधानसभा को आप जियोग्राफिकली दो हिस्सों में बांट सकते हैं, पुराना शहर, नया शहर। जो नवाबों के ज़माने का शहर था, जो ग्यारह दरवाज़ों के बीच में बसा करता था, वो मुस्लिम आबादी का है। आज़म खां के ख़ास गढ़ माना जाता रहा है। उनके ज़्यादातर जब भी उनकी लीड होती है, जीत होती है, वहीं से होती है। अब जो है वो नया रामपुर जो बसा है उसमें और या नए परिसीमन में जो बाहर की आबादियाँ आई, जो नए घर बसे, उसमें हिंदू आबादी ज़्यादा है, वहाँ कमल खिला है। तो जो इसके बीच का परसेंटेज है उसमें काफ़ी बड़ा फ़र्क नज़र आ रहा है और वो सीधा संकेत कर रहा है कि भाजपा का पल्ला भारी है।
भाजपा के
मगर एक सवाल और है जो अभी लोग नहीं सोच रहे हैं, और वो सवाल ये है कि आकाश सक्सेना एक ऐसा नाम है जो दूसरी बार टिकट पाने में कामयाब हुए भाजपा में।
जी।
जल्दी एक बार हारने के बाद टिकट मिलता नहीं है, लेकिन उन्हें मिला। और ख़ुद योगी जी जब आए थे तो उन्होंने इस बात को बताया था कि किन हालात में और क्यों दिया गया। और उनके भाषण के बाद बहुत सारी परिस्थितियाँ बदली हुई दिख रही थी, लेकिन उससे पहले ये बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से नज़र आती थी कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेता अंदरूनी कला की वजह से या जो भी उनके आपसी रिश्ते रहते हैं उनकी वजह से भीतरघात कर रहे थे। अब सवाल यह है कि क्या वाकई वो कर पाए क्या? क्योंकि वोटर जब अंदर चला गया तो वो किसको वोट देगा वो आपको पता नहीं है। वो जिसको भी वोट देगा, आप भले ही गले में भाजपा का पट्टा डाले हो, झंडा हाथ में लगाया हो, जब वो बूथ पे गया हो तो उसने पर्ची भी उनके काउंटर पे बनवाई हो, लेकिन वो वोट किसको दे के आया, ये बड़ा सवाल है और ये एक राज है जो आठ तारीख को खुलेगा।
आठ तारीख को। आपके हिसाब से पल्ला जो है भाजपा का भारी नजर आ रहा है, भारी है।
हाँ, सामने से भारी है।
चलिए शुक्रिया। मेरे साथ शारिक भाई, शारिक भाई क्या कहेंगे, क्या लग रहा है किसका पल्ला भारी, कौन जीता है रामपुर?
रामपुर में पहले भी हमने बोला था कि पोलिंग परसेंटेज ये तय करेगी कि पल्ला किसका भारी होगा। साठ चालीस का रेशो हमने पहले भी बोला था और पोलिंग परसेंटेज चालीस के अंदर ही सिमट गई, तैंतीस पॉइंट चौरानवे परसेंट मतदान रहा है। समाजवादी पार्टी से जुड़ा वोट जो शहर का गढ़ माना जाता हो या सिविल लाइंस माना जाता हो या देहात माना जाता हो, आज़म खान साहब का चुनाव जब से शुरू हुआ उपचुनाव, लास्ट मोमेंट तक सिर्फ प्रशासन और चुनाव आयोग पर पूरा फोकस और आवाम पर बार बार ये आरोप लगाना कि जातियाँ हो रही हैं, पब्लिक पर जो है घरों पर दबिशें पर मारी जा रही हैं, लोगों को रोका जा रहा है। पुराने चुनावों में भी यही होता था कि बड़ी टेंशन आज़म खान साहब की ये रहती थी कि वोटर घर से नहीं निकलता। कल जिस तरह से लोग बूथ पर पहुँचे, जो लोग भी पहुँचे, एक तो बूथ लेवल पर समाजवादी पार्टी की जो टीम रहती थी पहले, वो चंद दिनों पहले उनका साथ छोड़कर चली गई। बूथ लेवल का उनका कार्यकर्ता गायब था।
गायब।
जो वोटर था उनको चाहने वाला या उनके प्रत्याशी को चाहने वाला, वो उस मात्रा में पोलिंग बूथ तक नहीं पहुंचा। जो पहुंचा उसकी अपनी ये शिकायतें उनके सामने भी रहीं और वैसे भी शिकायतें आईं कि साहब हमें वोट नहीं डालने दिया गया। लेकिन उसके बरक्स चूँकि पोलिंग परसेंटेज तो है ही सामने, तैंतीस पॉइंट चौरानवे परसेंट पोलिंग परसेंटेज हुई है, तो एक आम अफवाह ये उड़ी कि साहब हमारे वोट नहीं डालने दिए गए और हम जो हैं वापस आए लौट करके। ये तो तर्क था समाजवादी पार्टी से जुड़े जो लोग बूथ लेवल पर वहाँ खड़े आए नज़र फील्ड में। इसके अलावा मतलब लोग बहुत सारे ऐसे थे जो घरों से निकले ही नहीं, वोट डालने के लिए लोग नहीं आए, वरना शिकायतों की मात्रा भी ज़्यादा होती, उतनी है कहाँ। हमने जब फील्ड पर देखा जिस तरह से भीड़ भाड़ नज़र आ रही थी दूसरे सेंटरों पर, आकाश सक्सेना ज्वाला नगर में एक बार आप कह सकते हैं कि हिंदू आबादी ज़्यादा है तो वहाँ बूथ पर भीड़ होती तो कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन शहर के अंदर भी भाजपा के जगह जगह बूथ नज़र आ रहे थे, लोग नज़र आ रहे थे, लेकिन समाजवादी पार्टी के वो लोग जो हम पिछले चुनावों में देखते थे कि वो बैठे होते थे और साहब एक हंगामा होता था कि साहब वोटिंग हो रही है और डल रही है, इस बार ऐसा माहौल देखने को नहीं मिला, लोग आए नहीं, उस मात्रा में नहीं आए। मतलब शिकायतों की मात्रा भी ज़्यादा होती, ऐसा भी नहीं। भाई लोग जब बूथ पर जाएंगे तो तभी पता चलेगा ना कि वोट नहीं डला, बूथ पर ही नहीं है लोग, और जो हैं वो ये कह रहे हैं कि साहब हमारा वोट नहीं डालने दिया गया, हमारी पर्ची नहीं पहुंची। तो तरह तरह के आज़म खान के वोटर के पास जो है, लेकिन वो अंदर से एक दिन पहले सपा प्रत्याशी का कप्तान साहब के बंगले पर प्रदर्शन करना, धरना देना, वो भी अच्छा संकेत जनता के बीच उनकी तरफ से नहीं गया।
उनकी तरफ से नहीं।
हाँ, बहुत ज़्यादा दहशत वाला माहौल अपने आप ही बन गया, टर्न आउट हो गया। बार बार आजम खान साहब का तकरीरों में ये कहना, वाह रे वाह पुलिस, वाह रे वाह प्रशासन, वाह रे वाह एसपी साहब, वाह रे वाह कोतवाल साहब, वाह रे वाह इंस्पेक्टर सिविल लाइन साहब, कोतवाल साहब। तो उससे क्या हुआ ना, वोटर तो देख रहा है ना, उनकी बात को गौर से सुनता था, उसने बड़ी गौर से समझा। उनने देखा कि इस बार खान साहब जो हैं प्रशासन और पुलिस को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन में हैं, और ऊपर से आसिम राजा साहब वहाँ गए और वहाँ से फिर उनकी अरेस्टिंग प्रशासन को करना पड़ी, महिलाएं दूसरे पक्ष की आई और आके उन्होंने कहा इनके ऊपर कार्रवाई करिए। तो इससे जो है संदेश रात ही रात में जनता के बीच जो गया वो उल्टा चला गया।
तो पल्ला आपके हिसाब से भारी?
पल्ला तो उपचुनाव सत्ता का चुनाव माना जाता है, अलग बात है, लेकिन जिस तरह से परसेंटेज सामने आ रही है उसमें भाजपा का पल्ला भारी है सामने से।
सामने से पल्ला भारी है। शुक्रिया। मुजस्सिम साहब क्या कहेंगे?
जी, जिस तरीके से अगर हम रामपुर के इलेक्शन की बात करें तो ये सही मायनों में बदज़बानी और व्यवहार का चुनाव था, क्योंकि दूसरी तरफ देखने को मिला जो भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी हैं आकाश सक्सेना, उनके पास भी एक जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो लीडर थे, जो कभी उनके करीब हुआ करते थे आज़म खान के, वो उन्हीं के व्यवहार के चलते उनसे अट्रैक्ट हुए, उनके पास पहुँचे और पहुँचने के बाद वो तादाद जो है मुस्लिमों की बढ़ती चली गई। हालांकि इससे पहले जो भी चुनाव होते थे वो ज़्यादातर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच हुआ करते थे, लेकिन इस बार देखने को ये मिला कि जो आकाश सक्सेना है भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने कहीं ना कहीं मुस्लिमों को अट्रैक्ट किया और उनसे वादे किए और वादे करने के बाद लोग जो है उनकी तरफ को जुड़े और खुले तौर पर जुड़े। और वैसे भी देखा जाए दूसरे नज़रिए से तो जो भी उपचुनाव होता है वो ज़्यादातर सत्ता का होता है, क्योंकि सत्ता पक्ष जो है बहुत तरीके से उनको एक तरीके से आश्वस्त करने में जो सक्षम होता है, तो वो उस तरीके की तस्वीर देखने को मिली। अच्छा, सत्ताईस महीने आज़म खान जेल में काटने के बाद बाहर आते हैं, बाहर आने के बाद उन्हें कोर्ट से तीन साल की सज़ा सुनाई जाती है, उनकी विधायकी रद्द हो जाती है। आज अगर जो अंदाज़ा लगाया जा सकता है अस्सी प्लस के समथिंग आज़म खान हो चुके हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों को ये भी लगा कि इनके ऊपर आजीवन बैन कर दिया गया है जो सज़ा हुई है, क्योंकि अब यहाँ के बाद हाई कोर्ट, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट, तो एक लंबा अरसा लोगों के लिए, तो कहीं ना कहीं कुछ लोग ये भी मान के चल रहे थे कि एक तरीके से देखा जाए तो आज़म खान की सत्ता का अंत हो चुका है। जो उनका एक लंबा चौड़ा जो राजनीतिक कैरियर था वो कहीं ना कहीं समाप्त हो चुका है, उसका भी लोगों के ऊपर काफ़ी असर पड़ा। अच्छा, उनके जो बेटे हैं अब्दुल्ला आज़म, वो लोगों की नब्ज़ पकड़ने में माहिर नहीं है, उनके अंदर व्यवहार की कमी है, जिसकी वजह से भी लोग जो है नाराज़ दिखाई दिए। ख़ास तौर से वो लोग जो आज़म खां के एक तरीके से गुलदस्ता टाइप का जो फूल होते थे उन्हीं में जो खिला करते थे, वही उनसे झटकने के बाद आकाश सक्सेना के पाले में चले गए और उन्होंने सीधा सीधा यही कहा कि हमने अब सही जगह पे आए हैं।
और कहीं ना कहीं व्यवहार की बहुत बड़ी कमी रही। और जहाँ तक रहा सवाल पुलिस प्रशासन पर या प्रशासन पर, तो ये तो पहले भी ऐसा कुछ होता रहा है। जब भी जितने भी चुनाव हुए, चाहे वो एमपी का चुनाव हुआ हो या उपचुनाव हुए हों या अपना मेन चुनाव हुए हों, तो सब जगह हर तरीके में हर बार में ये ऐसा कुछ होता है। और जिस तरीके से आरोप या प्रति आरोप जिस तरीके से लग रहे हैं प्रशासन के ऊपर, तो हम तो थे नहीं वहाँ पर, और सुनी सुनाई बातों में ऐसे यकीन भी नहीं करा जाता है। कुछ जगहों पर ज़रूर देखने को ऐसा मिला कि हाँ आ, कुछ झड़पें हुई, लेकिन अब ये जांच का विषय है, पुलिस और प्रशासन को इसकी जांच करनी है। लेकिन अंदाज़ा ये हुआ कि इस इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का जो पड़ला इस वजह से भारी है क्योंकि उसमें जो है मुस्लिम की तादाद काफ़ी हुई, बड़ी तादाद में लोग जुड़े, और जो कभी आज़म खान के ऐसे धुतकार दिए जाते थे वो उन्हें बीजेपी वालों ने गले लगाया। और फिर उसके बाद जो सत्ता के जो भी सरकार के जो मंत्री थे, बड़े बड़े मंत्री, वो रामपुर में डेरा जमाए रहे। <clears throat> इनके अलावा जो भी आज़म खान का जो अपोजिशन था, चाहे वो नावेद मियाँ हों या फ़िरोज़ अली खान हों या और बड़े बड़े नेता, वो सब एक ही एकजुट हो गए। और एकजुट होने के बाद उन्होंने इस इलेक्शन को लड़ाया और सीधे तौर पर उन्होंने अपनी पार्टी की परवाह नहीं की, अपने एक तरीके से जो एक सोच होती है, जो दो पार्टियों की सोच होती है, <coughs> कांग्रेस की सोच और भा, भाजपा की सोच बिल्कुल अलग है, लेकिन रामपुर के अंदर ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया। यहाँ पर व्यक्तिगत जो रिश्ते थे आकाश सक्सेना के, उनसे बहुत बड़ा फ़ायदा कहीं ना कहीं मिला।
मिला। तो आपके हिसाब से पल्ला किसका भारी है?
अब मेरे हिसाब से तो लगभग लगभग भारतीय जनता पार्टी का ही पड़ला भारी है। हालांकि ये बात अलग है कि जो आठ तारीख को ये क्लियर होगा, लेकिन जो विरोधी हैं वो बड़ी तादाद में आज़म खां के जो विरोधी थे वो एकजुट हुए। उसी का नतीजा हुआ कि हर बूथ पर वो विरोधी और प्लस भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं वो दिखाई दिए, और आज़म खान के जो करीब हुआ करते थे वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए। तो इस वजह से जो एक जोश होता था जो मतदाताओं में, वो कम देखने को मिला। हालांकि जो भी समर्थक या जो आज़म खान के जो सपोर्टर हैं, जो आकाश हानि के पास पहुंचे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी, उनके हालांकि इतने वोट नहीं है, लेकिन चेहरा तो है और चेहरे का बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो यही चीज़ इस, इस इलेक्शन में देखने को मिली।
जी, शुक्रिया। तो ये हमने रामपुर के वरिष्ठ पत्रकारों से बात की जिन्होंने अपनी बेबाकी से राय रखी। रामपुर से आमिर खान, UP Tak.